नमस्कार दोस्तों मेरा नाम अभिप्रताब और आप देख रहे हैं AP Drawing तो गाइज अगर आपको हिरन का चित्र बनाना नहीं आता है तो आप बिल्कूल भी घबराईए मत आज हम आपको S-Later की हेल्प से जी हाँ दोस्तों S-Later की हेल्प से हीरन का चित्र बनाना सिखाएंगे तो आप जल्दी से Marker Paper Pencil उठा लीजिएगा और हमारे साथ ही बनाना शुरू कर दीजिए यहाँ पर ही कैसे हम S-Later लिखेंगे S-Later लिखने के बाद ध्यान से देखिएगा इधर से ही आपको एक लाइन ऐसे बढ़ाना होगा यहाँ पर ऐसे डबल कर दीजिएगा और आपको इधर इसका S-Later बना देना है पहले इधर से डबल करेंगे एक बार फिर आगे बढ़ाईएगा यहाँ से ऐसे डबल करते जाईएगा इस तरह आपको इसका S-Later बना देना है यहाँ से भी आप ऐसे S-Later बना देंगे इधर से डबल करेंगे थोड़ा सा और ले जाईएगा यह वाला पॉर्शन यहाँ से बढ़ाईगे और इसको आगे के साइड में भी ऐसे डबल कर देंगे अब देखिएगा इस S-Later को हमें जश्ट तोड़ा सा आगे की तरफ ऐसे बनाना होगा यहाँ से हलका सा अंदर की तरफ ले जाएगे यह हो जाएगा फिर इसको नीचे की तरफ ले जाएगा और यहाँ से अंदर की तरफ कर देंगे और यहाँ से एक बार फिर से करिएगा अलका सा अंदर की तरफ करते हुए यहाँ से नीचे की तरफ ले जाएगे और इसको यहाँ पर मिला देंगे मिलाने के बाद आप इसका पहले तो आई बना दीजिएगा जब आई बन जाएगा तो इधर से आपको इसका double करना होगा यहां से ऐसे बढ़ाएंगे यह हो गया आप वीडियो को लाक्ष तक जरूर देखते रहीगा क्योंकि वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है इससे आसान तरीका यूटूब पर अभी आपने कहीं भी नहीं देखा होगा अब आपको एक लाइन इधर ऐसे ड्रॉ करना है इसको आगे की तरफ ऐसे बढ़ाना होगा फिर दोस्तों नीचे की तरफ ऐसे कर दीजिएगा देखी कितना आसान है एक इधर बढ़ाएंगे ये वाला portion आप ऐसे double कर देंगे और यहाँ से एक line ये हो जाएगा अब इधर से भी आपको एक straight line ड्रॉ करना है यहाँ से भी ऐसे एक straight line ड्रॉ करिएगा हलका सा इधर से गुमा देंगे नीचे की तरफ और इधर भी आपको इसका ऐसे पंजर बना देना है अब दोस्तों यहां से दिखेगा पहले उपर के साइड में आ जाईए इसको हमें ऐसे उपर की तरफ बढ़ाना होगा यहां तक बढ़ाईए तोड़ा सा और नहीं शे की तरफ ले जाईएगा बहुत ही अराम से करिएगा और अपने द देना गिखेगा इसको थोड़ा सा आप ऐसे हलका सा यहां से इसलेक बनाना है इसका यहां से ले जाइए नीचर के तरफ करिए यहां यहां से आप achievements डबल करतेंगए फिर नीचरी सबस्क्राइव यह होगा इसका एक साइज आणाless का यहां से करेंगे यहां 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 से बना दीजिए अब दोस्तों इधर से आपको हलका स्था यहां से अंदर करना होगा फिर इधर ऐसे बढ़ाना होगा और उपर के साइड में से मिला देना है और जश्ट इसी के बीच में आप ऐसे छोटे-छोटे एक चोटा एक बड़ा एक चोटा एक बड़ा सरकिल बना जरूर बताईएगा